नेशनल पब्लिक स्कूल में कोऑर्डिनेटर पद पर पदस्थ मैं अतुल कुमार पांडे आपके लिए कक्षा नौवीं से बारहवीं के जो भी छात्र हैं, जिनका मध्य प्रदेश शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल में नामांकन एवं परीक्षा फॉर्म भरा जाना है, उनके लिए कुछ जानकारी साझा कर रहा हूँ, जिसमें फॉर्म भरने के तरीके एवं उससे जुड़े जो कागजात लगने हैं, शुल्क क्या लगनी है, उन सभी चीज़ों को आपके सामने प्रेषित कर रहा हूँ। सभी लोग ध्यान से उस चीज़ को देखेंगे ताकि आपका फॉर्म गलत ना हो और आगे भविष्य में आपको किसी भी प्रकार की परेशानी ना हो। कक्षा नौवीं से बारहवीं के सभी छात्र छात्राओं को माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल में नामांकन एवं परीक्षा फॉर्म भरा जाना है, जिस बाबत जानकारियाँ निम्नवत हैं। फॉर्म भरने की अंतिम तिथि बच्चों पच्चीस आठ दो हज़ार चौबीस तक है। उसके बाद लेट फीस लगेगी, उसके बाद आपको लेट फीस देनी होगी, वो उसकी जानकारी विद्यालय द्वारा आपको दे दी जाएगी। फॉर्म भरने की शर्तें क्या हैं? विद्यालय में प्रथम किस्त विद्यालय की जो भी आपकी फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है वहाँ तक आपको जमा करना होगा, उसके बाद आपका फॉर्म सबमिट होगा। फॉर्म भरने के साथ जो डॉक्यूमेंट लगेंगे, जैसे class 9th में आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी, समग्र आईडी की फ़ोटोकॉपी, एट्थ क्लास की मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी, एक फ़ोटो जिसमें नेम और डेट डली हो, डेट अभी इसी महीने की होनी चाहिए, बैंक पासबुक की फ़ोटोकॉपी, आपका अगर खाता खुला है तो आपका, अदरवाइज़ आपके माता या पिता का। जो नए बच्चों का एडमिशन हुआ है उनकी टीसी अति आवश्यक है, फॉर्म के साथ ही संलग्न करके दें। दसवीं में नाइन्थ की मार्कशीट लगेगी, एट्थ की जगह नाइन्थ की मार्कशीट लगेगी, बाकी शेष डॉक्यूमेंट जो भी हैं वो सभी नाइन्थ की तरह ही लगेंगे। 11th में टेंथ की मार्कशीट लगेगी, बाकी सारे डॉक्यूमेंट नाइन्थ के हिसाब से। बस जो एमपी बोर्ड के अलावा किसी दूसरे बोर्ड से बच्चे आए हैं उनके में टीसी और माइग्रेशन अवश्य लगा होना चाहिए। क्लास 12th में टेंथ और 11th की मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी लगेगी। माइग्रेशन सीबीएसई वाले बच्चों के लिए टीसी और माइग्रेशन, और न्यू एडमिशन की भी टीसी अगर एमपी बोर्ड से आए हैं उनके लिए भी चाहिए। 12th फेल जो बच्चे हैं, अगर वो दोबारा जो 12th फेल हैं और दोबारा परीक्षा देना चाहते हैं या 12th पास हैं दोबारा परीक्षा देना चाहते हैं, श्रेणी सुधार करना चाहते हैं, तो शेष डॉक्यूमेंट सब उसी तरह रहेंगे। इसी के साथ 12th की मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी भी ऐड हो जाएगी। जो कुछ कोड हैं, इंपॉर्टेंट कोड हैं, जैसे कि आपके फॉर्म पे भरे जाने हैं, जिला कोड जो कि 32 है, विकास खंड कोड 3201, शाला का कोड जो है मीन्स स्कूल का कोड, शाला अग्रेषण कोड 322520, जिला आपका जो है वो रीवा रहेगा, विकास खंड जो रहेगा वो रीवा रहेगा। अब हम फॉर्म पर चलते हैं और हर क्लास की एक एक फॉर्म को थोड़ा थोड़ा सा हम भर के आपको बताएंगे, जिससे आपको भरने में आसानी रहे। जैसे कक्षा नौवीं का जो फॉर्म है, ये कक्षा नौवीं का नामांकन फॉर्म है, नामांकन आवेदन पत्र कक्षा नौवीं, माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल। इसमें आपको सबसे पहला कॉलम जो मिलेगा बेटा, मध्य प्रदेश के मूल निवासी, जिसमें आपको हाँ लिख देना है और यहाँ टिक कर देना है। एक चीज़ का खास ख्याल रखेंगे, फॉर्म में ओवर राइट नहीं करना है, मतलब एक लेटर लिख के अगर आपका पेन नहीं चला तो दोबारा उसके ऊपर नहीं चलाना है। आप पहले से अपने पेन को चेक कर लें, प्रॉपर पेन चलना चाहिए, ओवर राइट नहीं हो। आप फॉर्म में वाइटनर नहीं लगाएंगे, आप काटेंगे नहीं, इसलिए सबसे पहले जो फॉर्म आपको विद्यालय द्वारा प्राप्त हुआ है उसकी फ़ोटो कॉपी करा लें। सबसे पहले सारी जानकारियाँ फ़ोटो कॉपी पे भर लें। जब आपका सारा डाटा सही हो जाए उसके बाद आप ओरिजिनल फॉर्म पे भरें। सारी चीज़ें कैपिटल लेटर में भरी जाती हैं, स्मॉल लेटर का उपयोग नहीं करना है, ओवर राइट नहीं करना है, काटना नहीं है, वाइटनर का उपयोग नहीं करना है। और जैसे आपको वीडियो के माध्यम से बताया जा रहा है आपको फॉर्म उसी प्रकार से भरना है। फॉर्म भरने के लिए आपको ब्लू पेन का उपयोग करना है, रेड पेन, ब्लैक पेन, इन सभी पेनों का उपयोग नहीं करेंगे। तो सबसे पहले मध्य प्रदेश के मूल निवासी अगर आप हैं तो हाँ लिखिएगा। अगर आप मध्य प्रदेश के कहीं बाहर से आते हैं, जैसे यूपी से हो गया, तो आप यहाँ नहीं भर देंगे, ठीक है। बाकी ये सारी जानकारियाँ आपको कुछ नहीं भरनी, खाली छोड़ देना है। दूसरा कॉलम है आपका आवेदक का पूरा नाम, फुल नेम ऑफ कैंडिडेट। जैसे मेरा नाम अतुल कुमार पांडे, तो कैसे भरेंगे? कैपिटल लेटर में, बिना किसी सैल्यूटेशन से, A T U L capital में। फर्स्ट नेम लिखने के बाद एक बॉक्स छोड़ के दूसरा letter K U M A R, फिर एक बॉक्स छोड़ेंगे और फिर भरेंगे P A N D E Y. एक लेटर, एक जैसे फर्स्ट नेम लिखने के बाद एक बॉक्स छोड़ना है, फिर दूसरा लेटर, मिडिल नेम लिखना है, फिर छोड़ना है अगर आपके में है तो, और फिर उसके बाद तीसरा। ये खास ख्याल रखना है कि साफ सुथरे शब्द बने होने चाहिए। फिर पिता का नाम लिखना है, इसी प्रकार से पिता का भी नाम लिखना है। बस इसमें मिस्टर मिसेज ये सारी चीज़ें आपको नहीं लगानी है। उसी तरह माता का नाम भरना है। इस चीज़ का ख्याल रखेंगे बच्चा, अगर मिडिल नेम नहीं है तो मिडिल नेम नहीं लिखना है, कोई ज़रूरी नहीं है। जितना नाम है जैसे कि आपकी पिछली मार्कशीट में अंकित है उसी प्रकार अंकित करेंगे। सारी जानकारियाँ सत्य स्पेलिंग एक एक चेक करके भरेंगे ताकि आगे समस्या ना हो, क्योंकि एक बार फॉर्म भरने के बाद फिर उसके बाद उसमें सुधार का कोई ऑप्शन नहीं आता है। फिर इसे date of birth, date of birth का कॉलम है, सबसे पहले डी डी लिखा है, मतलब सबसे पहले आपको डेट ऑफ बर्थ लिखनी है। जैसे कि किसी की डेट ऑफ बर्थ है टू फाइव ट्वेंटी फाइव, सबसे पहले ट्वेंटी फाइव लिखेंगे। फिर आपका मंथ कौन सा है, जैसे कि मान लीजिए जुलाई है तो ज़ीरो सेवन ज़ीरो सेवन। उसके बाद ईयर कौन सा है, मान लीजिए टू थाउजेंड, तो टू ट्रिपल ज़ीरो, ठीक है। इस तरह से आप भर देंगे। इसके बाद इन्हीं को वर्ड्स में लिखना। अच्छा, वर्ड्स में आप लेटर्स को थोड़ा छोटा लिखें, लेकिन इस बॉक्स के अंदर आपकी पूरी डेट ऑफ बर्थ आ जानी चाहिए। जैसे मैं लिख रहा हूँ जैसे, और लिखना आपको कैपिटल लेटर में ही है बच्चा, स्मॉल लेटर नहीं करना है। ट्वेंटी फिफ्थ जुलाई टू थाउजेंड, दो लाइन में कर लेंगे ताकि लाइन के बाहर ना जाए। अगर आपका और भी कुछ आगे है तो आप नीचे यहाँ लिख सकते हैं, लेकिन बॉक्स के बाहर चीज़ें नहीं जानी चाहिए। इसके बाद जिला कोड थ्री टू, अभी हमने पीछे भी आपको वीडियो में बताया है। विकास खंड का कोड थ्री टू ज़ीरो वन, साला का code three two two five two zero. अब आपका मीडियम जो अगर मीडियम इंग्लिश है तो एक नंबर, सॉरी हिंदी है तो एक नंबर, इंग्लिश है तो दो नंबर और उर्दू है तो तीन नंबर। सेक्शन आप, आपका जो भी सेक्शन है तो ए ए डाल दीजिए बेसिकली। ज़िले का नाम रीवा, विकास खंड भी क्या है आपका रीवा। अच्छा, विकास खंड आपको अपने गांव वगैरह का नहीं डालना है, साला का डाला जाता है, मतलब विद्यालय का डाला जाता है, तो जो हमने लिखा है वही आपको डालना है। प्रथम भाषा, प्रथम भाषा जो है वो आपकी इंग्लिश होगी, क्योंकि आप इंग्लिश मीडियम पढ़ रहे हैं। हिंदी मीडियम के होंगे तो प्रथम भाषा हिंदी होगी। दूसरी सेकंड भाषा क्या, सेकंड लैंग्वेज क्या होगी आपकी, हिंदी होगी। थर्ड लैंग्वेज आपकी क्या होगी, संस्कृत होगी। एक चीज़ का और ख्याल ख्याल रखिएगा, ये जो बॉक्स बगल में बने हैं इसमें कोड भरना है। कोड की लिस्ट अभी मैं आपके साथ साझा कर दूंगा या कि मैं आपको अभी बता दूंगा, उसके अनुसार कोड भी भर देना है। इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद एड्रेस आपको जो डालना है, एड्रेस आपको अपने गांव का नहीं डालना है। आप रीवा में जहां भी रहते हैं, जितनी भी जानकारी है आप वही डालेंगे। जैसे कोई बच्चा अगर सुंदर नगर, हाउस नंबर नहीं पता कोई बात नहीं, सुंदर नगर में रहता है तो कॉलोनी सुंदर, वही सेम प्रोसेस जैसे नाम लिखा था, कैपिटल लेटर में सारी चीज़ें। पहले सुंदर लिख दीजिए, फिर बॉक्स छोड़ के नगर लिख दीजिए। टाउन पता है तो ठीक है, नहीं खाली छोड़ दीजिए। ब्लॉक आप हुजूर ही लिखेंगे, ब्लॉक में आपके हुजूर ही होना चाहिए, और district Rewa. Pin code four eight six double zero one. Phone number वही डालेंगे बेटा जो चालू होगा, जैसे कि विद्यालय का, जैसे मैं नंबर आपको लिख के बता देता हूँ, eight three four nine eight four one nine one four. Email ID अगर है तो ठीक है, नहीं तो मत भरिएगा। फिर जो फ़ोटो आपको बोली गई थी नाम डेट वाली, उस फ़ोटो को यहाँ पे लगा देंगे, नीचे साइन करेंगे। बेसिकली प्रयास करिएगा कि आप अपना नाम ही लिखिए, जैसे मैं, मैं लिख देता हूँ ए टी यू एल, ठीक है ना। उसी तरह नाम लिखेंगे, बॉक्स में लाइन में टच नहीं होना चाहिए, बॉक्स के अंदर होना चाहिए। इसके बाद पेज को पलटेंगे। सबसे पहले यहाँ लिंग है, आप बालक हैं या बालिका, बालक हैं तो एक नंबर, बालिका हैं तो दो नंबर। जाति आपकी लिखनी है, अगर आप सामान्य जाति में जनरल में आते हैं तो चार नंबर, जनरल का चार नंबर है।
और ओबीसी में आते हैं पिछड़ा वर्ग तो तीन नंबर, अनुसूचित जनजाति एसटी में इसके बाद बच्चों परीक्षार्थी के हस्ताक्षर, जो आपने हस्ताक्षर पीछे किया था वही हस्ताक्षर आपको फिर से यहाँ पर कर देना है। इसके बाद आपका पूरा फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद आपको फॉर्म के साथ जो डॉक्यूमेंट्स लगाने हैं वो आपको बताए गए थे, उन डॉक्यूमेंट्स को सबकी जेरॉक्स कराकर फॉर्म के साथ स्टेपल कर विद्यालय में आकर आप जो भी एसोसिएट अधिकारी हैं विद्यालय में जो फॉर्म जमा कर रहे हैं उनके पास आज जमा कराएंगे, अपने फॉर्म को चेक कराएंगे और पूरी तरह से संतुष्ट होकर ही फॉर्म सबमिट करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों। इसके बाद class tenth, class 10th का जो फॉर्म है उसमें लिखा रहेगा बेटा आवेदन पत्र हाई स्कूल परीक्षा। ये फर्स्ट कॉलम आप छोड़ देंगे बच्चा, इसको हम विद्यालय द्वारा भर लिया जाएगा। जो फर्स्ट नंबर है आवेदक का प्रकार, इसको आप छोड़ देंगे। बाकी सारी जानकारियाँ उसी तरह भरनी है जैसे नाइन्थ, नाइन्थ के फॉर्म का भी हमने वीडियो में बताया है। सारी चीज़ें सेम रहेंगी, बस यहाँ नामांकन कोड का एक कॉलम है। नामांकन कोड जो पिछले साल नाइन्थ क्लास में बच्चे हमारे विद्यालय में पढ़ रहे थे उनका नामांकन कोड उनके मार्कशीट पर लिखा हुआ है। उनके मार्कशीट पर नामांकन कोड या तो इनरोलमेंट नंबर के नाम से लिखा होगा, इनरोलमेंट नंबर, ठीक है, आप भर लेंगे। अदरवाइज़ जब आप विद्यालय में फॉर्म जमा करने आएंगे तो उस प्राधिकृत अधिकारी द्वारा भरवा दिया जाएगा। बाकी सारी चीज़ें आपको सब कुछ सेम भरना है। एक कॉलम बच्चा देखिए यहाँ पर है, दसवीं का रोल नंबर लिखने को बोला गया है। जो बच्चे पहली बार दसवीं की परीक्षा दे रहे हैं उन्हें कुछ नहीं भरना है, लेकिन जो दोबारा परीक्षा दसवीं की दे रहे हैं उनको अपने पिछले साल का रोल नंबर और पिछले साल जिस वर्ष में उन्होंने परीक्षा दी वो वर्ष डालना होगा, ठीक है। उसके बाद ये तीनों कॉलम सेम उसी तरह हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे। एट्थ नंबर पे बेटा समग्र आईडी लिखी है। समग्र आईडी नौ अंकों की होती है, नौ अंकों की होती है और ये वो नंबर है जो बच्चे का नंबर होता है, परिवार का नहीं। जो जैसे मान लीजिए मेरा नाम अतुल कुमार पांडे है तो समग्र आईडी की लिस्ट में मेरे नाम के पहले जो नंबर लिखा होगा नौ अंकों का, वही नंबर आपको यहाँ पर नौ अंकों का डालना है। बाकी एड्रेस को सारी चीज़ें सेम है। पीछे भी ये सारी यहाँ पे ये दोनों बॉक्स सेम है। यहाँ पर सभी नहीं में टिक कर देना है, सारे नहीं में टिक कर देना है। जो बाकी ज़रूरत होगी तो विद्यालय द्वारा भर लिया जाएगा। इसके बाद यहाँ भी सेम साइन कर देना है जिस तरह पीछे करेंगे, और इसके साथ संबंधित डॉक्यूमेंट जो यहाँ पर आपको बताया गया था उसके अनुसार भर देना है। टेंथ में नाइन्थ की मार्कशीट लगेगी, बाकी सब नाइन्थ की तरह ही लगा दिया जाएगा। इसके बाद बच्चा इसी तरह 11th क्लास का फॉर्म सब कुछ सेम है, उसी तरह भरना है। यहाँ पे भी सारी चीज़ों को बस यहाँ प्रथम भाषा जो होगी बच्चा वो आपकी इंग्लिश होगी।
कोड लिस्ट अभी मैं आपके साथ साझा कर दूंगा। और सेकंड लैंग्वेज आपकी हिंदी होगी बच्चा। जो फर्स्ट सब्जेक्ट होगा, आपने जो भी विषय चयनित किया होगा, अगर मैथ लिया है आपने तो मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, और अगर आपने एडिशनल में कुछ लिया है तो जैसे बायो लिया तो बायोलॉजी, ठीक है ना, यहाँ पर जैसे ये केमिस्ट्री, ठीक है, ये सब्जेक्ट भरेंगे। अगर आपने बायोलॉजी लिया है तो मैथ की जगह बायोलॉजी हो जाएगा, बाकी यहाँ फिजिक्स केमिस्ट्री सेम रहेगी, और एडिशनल में अगर लिया है तो बायोलॉजी की जगह मैथ हो जाएगी। अगर आपने कॉमर्स लिया है तो कॉमर्स में यहाँ अकाउंट, बिजनेस और फिर उसके बाद इकोनॉमिक्स, अगर एक्स्ट्रा सब्जेक्ट है तो ठीक है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं। फिर अगर आर्ट लिया है तो जो भी सब्जेक्ट आपने लिया, history, history, geography, political science या फिर जो भी सब्जेक्ट आपने लिया है, तीनों सब्जेक्टों को यहाँ पर मेंशन कर देना है। उन सभी के कोड अभी मैं साझा करता हूँ। बाकी फिर आगे एड्रेस सेम है, सारी चीज़ें नाइन्थ की तरह जो पीछे वीडियो में हमने बताया है, यहाँ पे भी उसी तरह की साइन। 12th वाले बच्चे भी ध्यान देंगे, आवेदक का प्रकार आपको छोड़ देना है। 12th के फॉर्म में हायर सेकेंडरी सर्टिफिकेट परीक्षा लिखा होगा, बाकी सारी चीज़ें उसी तरह भरनी है। नामांकन कोड हमने बताया है, अगर एमपी बोर्ड का बच्चा होगा तो उसके पिछली मार्कशीट, पिछली कक्षा की मार्कशीट में नामांकन कोड या फिर इनरोलमेंट नंबर अंकित होगा। 12th में डेट ऑफ बर्थ लिखने का ऑप्शन नहीं रहता है क्योंकि आपका इनरोलमेंट हो चुका है, उसी के आधार पर डेट ऑफ बर्थ अपने आप आ जाती है। बाकी सारी चीज़ें लिखनी है। इसमें 10वीं का रोल नंबर लिखना अति आवश्यक है और किस वर्ष में पास किया उसको लिखना आवश्यक है। 12वीं का रोल नंबर उन छात्रों के लिए है जो या तो 12वीं फेल हो चुके हैं या तो 12वीं दोबारा पढ़ना पास होने के बावजूद श्रेणी सुधार करना चाहते हैं, वो अपने 12वीं का रोल नंबर और वर्ष अवश्य अंकित करेंगे। बाकी यहाँ भी सब्जेक्ट भी सेम एज है, उसी तरह से एड्रेस, साइन, फोटो, इधर की भी वही सारी जानकारियाँ, बालक है बालिका हैं क्या हैं। इसके अलावा सारे जाति जो अभी पहले हमने नाइन्थ में बताए थे, इसके बाद इसमें भी सारे में नहीं में टिक कर देना है। और यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट नंबर अपना, I F S C code और एस एस एम I D मतलब चाइल्ड I D भर देनी है। 9 अंकों की होती है चाइल्ड I D. कितने अंकों की होती है बच्चा? 9 अंकों की, नाम के पहले लिखी हुई। इसके अलावा हो सकता है कि बैंक अकाउंट में कुछ बॉक्स खाली रह जाएं, कोई बात नहीं, आप शुरू से भरिए, बॉक्स लास्ट में जो खाली है खाली छोड़ दीजिएगा। नहीं आएगा तो आगे यहाँ पर छोटे-छोटे बॉक्सेज ऐसे बना के आप उनमें नंबर्स लिख सकते हैं। I F S C code लिखने के दौरान बॉक्सेस कम हैं तो आप इन बॉक्सेस को आगे ऐसे बढ़ाकर बॉक्स बना के उस पर अपने, अ, बैंक का I F S C code भर सकते हैं। लास्ट में साइन करके और उसको सबमिट कर देना फॉर्म में। और डॉक्यूमेंट आपको पीछे बता दिए गए थे, उसी के आधार पर सारे डॉक्यूमेंट्स इसमें लगाकर आपको अपने विद्यालय के प्राधिकृत अधिकारी के पास इन फॉर्म को सारे डॉक्यूमेंट।
फॉर्म भरने की बच्चों अंतिम तिथि जो विद्यालय द्वारा निर्धारित की गई है 25 अगस्त 2024 की गई है। सभी, क्योंकि लास्ट डेट है, उसके पहले पहले उसके अंदर 25 तारीख तक सभी लोग अपना अपना फॉर्म जमा कर दें निर्धारित शुल्क के साथ, जो भी आपको विद्यालय में बताई गई होगी। फॉर्म की जो भी शुल्क है वो विद्यालय में बता दी गई है, उसको सबमिट कर दें ताकि आपका फॉर्म समय के साथ माध्यमिक शिक्षा मंडल की वेबसाइट में भरा जा सके, आपको किसी भी प्रकार की असुविधा का सामना ना करना पड़े। और इसके साथ सही जानकारियाँ एकदम सत्य, एक बार, दो बार, तीन बार सारे डाटा को प्रॉपर चेक करके spelling, date of birth, documents जो जो भी आप भरिएगा सब सही भरिएगा ताकि किसी प्रकार की गलती ना हो। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।